Hey guys, welcome to Tech Program Mind. आज की वीडियो में एक और जॉब रिक्रूटमेंट का देखने वाले हैं जो कि एनपीसीआई की तरफ से आ रही है, यानी कि National Payment of Corporation of India की तरफ से आ रही है, जिसमें आपको फाइव लाख तक की सैलरी मिल सकती है आपको जॉब मिलती है एनपीसीआई में। तो तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, बताने वाला हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन कौन से अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या Selection process होने वाला है, सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। अभी तो आपने Telegram Channel को ज्वाइन ना कराओ, Telegram Channel को ज्वाइन करिएगा, वहाँ भी मैं job and internship regarding update देता ही रहता हूँ। और इसके अप्लाई का लिंक मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन डाल दूंगा, आप सिंपली लिंक पे क्लिक करके इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में आपको और भी कंपनियों के लिंक मिल जाएंगे, आपने उनके लिए अप्लाई नहीं करा तो उनके लिए भी अप्लाई करिएगा, उसमें काफ़ी लिंक अभी एक्टिव है। अब बात करते हैं जॉब के बारे में। देखिए, जॉब HackereArth के प्लेटफॉर्म पर पोस्ट की गई है जो कि एनपीसीआई की तरफ से आ रही है, जो कि National Payment Corporation of India है। इन्होंने एक चैलेंज फॉर्मेट कंडक्ट कराया है स्टूडेंट के लिए, जिसका नाम है NTAT NPCI Technology Assessment Test। अगर आप इसको क्लियर करते हैं तो आपको जॉब मिल सकती है एनपीसीआई में फाइव लाख तक के पैकेज पर। और जो इसके टेस्ट की ओपनिंग डेट थी वो एटीन ऑफ दिसंबर थी, मतलब एटीन ऑफ दिसंबर से पहले स्टार्ट हो गया है और ट्वेंटी सेवन से पहले आपको लेना पड़ेगा। आप ट्वेंटी सेवन के बाद लेंगे तो टेस्ट वैलिड नहीं होगा, लिंक एक्सपायर हो जाएगा। आप एटीन एंड ट्वेंटी सेवन के बीच में कभी भी इस टेस्ट को ले सकते हैं। उसके लिए आपको सिंपली स्टार्ट पर क्लिक करना पड़ेगा और अपने आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। रजिस्टर करने से पहले थोड़ा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में देख लीजिएगा, कौन कौन से अप्लाई कर सकता है। नीचे आएगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी लिखा हुआ है। अगर आपने बीई करा है, बीटेक करा है, आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसमें कोई पर्टिकुलर ब्रांच ही मेंशन की गई है, आपने कंप्यूटर साइंस से करा है तो ही आप इसके लिए एलिजिबल हैं, तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। या लिखा हुआ है सी एस सी ब्रांच से है तो ही आप इसके लिए एलिजिबल हैं, तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी और ब्रांच से लाइक सिविल से हैं, मैकेनिकल से हैं, तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है, आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। बात करें पासिंग ईयर के बारे में, कौन कौन से बैच इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तो आप एटीन बैच के हैं, नाइनटीन बैच के हैं, ट्वेंटी बैच के हैं, आप तीनों ही इसके लिए एलिजिबल हैं, तीनों ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ जीरो से लेकर टू ईयर का एक्सपीरियंस लिखा हुआ है, यहाँ ट्वेंटी लिखा हुआ है, नाइनटीन लिखा हुआ है, एटीन नहीं लिखा हुआ है। तो इसका मतलब ये मैं समझना है कि एटीन वाले एलिजिबल नहीं है, हम एटीन वाले के हम इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कुछ लोग क्वेश्चन भी करने वाले हैं, तो आप एटीन बैच के हैं, आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप एलिजिबल होते हैं तो चाहे आपने बीटेक कराओ चाहे आपने बीई कराओ। बात करें परसेंटेज क्राइटेरिया के बारे में, तो यहाँ परसेंटेज क्राइटेरिया कुछ मेंशन नहीं किया हुआ है। आपको कितना ही परसेंट हो, लाइक फिफ्टी परसेंट हो, सिक्सटी परसेंट हो, या सिक्सटी परसेंट से कितना भी कम हो, एक्स वाई जेड कोई फर्क नहीं पड़ता, आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ परसेंटेज का कोई क्राइटेरिया मेंशन नहीं किया गया है। बात करें चैलेंज फॉर्मेट के बारे में, टेस्ट के बारे में, तो आपके टेस्ट में आपके चैलेंज फॉर्मेट में एक क्वेश्चन आने वाला है, टास्क बेस्ड। एक आपको टास्क मिलने वाला है, आपको उस टास्क को सॉल्व करना पड़ेगा। नेक्स्ट होगा आपको एट एमसीक्यू होने वाले हैं, आपको एट एमसीक्यू मिलने वाले हैं, जो कि फाइव घंटे का टेस्ट होने वाला है। बात करें जॉब रोल के बारे में, आपको जॉब मिलती है एनपीसीआई में, तो आपको काम क्या करना पड़ेगा, तो वो भी यहाँ मेंशन किया हुआ है जॉब डिस्क्रिप्शन वाले सेक्शन में। आप नीचे आएंगे, आपको यहाँ मिल जाएगा जॉब डिस्क्रिप्शन में। फर्स्ट पॉइंट है, आपको डेवलप करने पड़ेंगे unit and integration test cases, मतलब जो भी सॉफ्टवेयर बनने वाला है, जो भी प्रोडक्ट बनेगा, आपको उसको टेस्टिंग करनी पड़ेगी, लाइन बाई लाइन हर कोड को टेस्ट करना पड़ेगा एक डेवलपर की तरह। आपको उसकी इंटीग्रेशन टेस्टिंग भी करनी पड़ेगी, दो कंपोनेंट के बीच में जो डेटा फ्लो होगा आपको उसको टेस्ट करना पड़ेगा, जो कि एक टेस्टर का काम होता है। आपको शायद वो भी करने का मौका मिल सकता है और आपको ट्रेनिंग मिलती है एनपीसीआई में। तो आपको डेवलप करना पड़ेगा और डिप्लॉय भी करना पड़ेगा एप्लीकेशन को, जो भी प्रोडक्ट बनने वाला आपकी कंपनी में, जो कंपनी बनाने वाली है इन फ्यूचर, तो आपको उसको डिप्लॉय भी करना पड़ेगा और डेवलप भी करना पड़ेगा, आपको उसे पार्टिसिपेट भी करना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट है, आपको डिजाइन करना पड़ेगा, डेवलप करना पड़ेगा कंपोनेंट को, एंड जो ओपन सोर्स टूल होते हैं उनका यूज करना पड़ेगा। वैसे हर कंपनी का अपना अलग अलग टूल होता है, आप जिस भी कंपनी में जाएंगे उसका पर्टिकुलरली एक टूल होने वाला है।
अब जो कंपनी आपको प्रोवाइड करेगी आपको उसी पर काम करना पड़ेगा। तो I hope आपको जॉब डिस्क्रिप्शन समझ में आ गया होगा। बात करें स्किल्स के बारे में, यहाँ कुछ स्किल भी मेंशन की गई है जो आपके पास होनी चाहिए, आप इसके लिए अप्लाई करने वाले हैं। पहले लिखा हुआ है कि आपको जीरो से लेकर टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सेकंड पॉइंट है आपको स्ट्रॉन्ग नॉलेज होनी चाहिए ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग की, मतलब ऊप्स कॉन्सेप्ट के बारे में, जावा के बारे में। आपको जावा अच्छे से आना चाहिए, आपको एसक्यूएल काफी अच्छा आना चाहिए, क्योंकि ये बैकएंड पर काम करने वाले हैं आप फ्यूचर में। जो पेमेंट वाली कंपनी होती है बेसिकली बैकएंड पे ज़्यादा काम करती है, डेटाबेस पर, जो यूजर का कितना ट्रांजेक्शन हुआ, कितना फेल हुआ, कितना पेमेंट अभी क्यू में है, तो ये सब आपको देखना पड़ेगा, उसको सेटल करना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट है आपको स्ट्रॉन्ग नॉलेज होनी चाहिए डेटा स्ट्रक्चर के बारे में, एल्गोरिथम के बारे में। ऑब्वियसली जो आईटी कंपनी होती है जो अच्छा पैकेज आपको प्रोवाइड कर दी है तो आपसे डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम तो मांगेंगी ही मांगेंगी, आपको जॉब चाहिए आईटी सेक्टर में। तो इसके साथ साथ ये आपसे मल्टी थ्रेडिंग के बारे में पूछ रहे हैं, पैरेलल प्रोसेसिंग के बारे में पूछ रहे हैं, क्योंकि ये पेमेंट के ऊपर काम करती है, एक साथ हजारों लाखों पेमेंट होते हैं, तो आपको डेफिनेटली मल्टी थ्रेडिंग आना चाहिए, पैरेलल प्रोसेसिंग आपको आनी चाहिए, क्योंकि आप शायद डेटाबेस पर काम करने का मौका मिले आपको इन फ्यूचर आपको जॉब मिलती है एनपीसीआई में। तो नेक्स्ट पॉइंट है आपको नॉलेज होनी चाहिए स्प्रिंग के बारे में, कैसे आप स्प्रिंग से एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हैं। जावा, जो जावा का फ्रेमवर्क होता है आपको वो आना चाहिए, आपको आता है तो डेफिनेटली आपको एक प्लस पॉइंट होने वाला है आपके इंटरव्यू में। नेक्स्ट पॉइंट है आपको नॉलेज होनी चाहिए वेब डेवलपमेंट के बारे में, आपको H T M L, C S S, JavaScript आना चाहिए, एटलीस्ट आपको फ्रंट एंड तो आनी चाहिए, आपको जॉब चाहिए तो एनपीसीआई में। तो नेक्स्ट पॉइंट है आपको good knowledge in shell script and Linux के बारे में पता होना चाहिए, नहीं पता तो कोई परेशानी वाली बात नहीं, ये इतना काम नहीं होने वाला, आपको बेसिक नॉलेज है तो भी आपको काम कर जाएगा। ये कुछ स्किल थी जो उन्होंने मांगी, आपको जॉब चाहिए एनपीसीआई में। तो यहाँ कुछ कंपनी के बारे में लिखा हुआ है, एक बार चेकआउट कर लेना एनपीसीआई के बारे में। अगर आप इसके लिए अप्लाई करने वाले हैं तो डेफिनेटली एक बार कंपनी के बारे में देख लेना जो कि यहाँ लिखा हुआ है। मैंने आपको बताया कि पेमेंट के ऊपर काम करती है, जो भी रुपे कार्ड होता है, यूपीआई पेमेंट होता है, वो सब इन्हीं के अंडर में आता है। इसके अलावा आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो आपको सिंपली एक एफएक्यू वाला सेक्शन मिलेगा, आप सिंपली यहाँ भी चेकआउट कर सकते हैं। और टेस्ट लेने से पहले एक बार सैम्पल चैलेंज ले लेना। आप पहली बार hackerearth के प्लेटफॉर्म पर आए हैं, आपने कभी कोडिंग नहीं करी तो एक बार सैम्पल चैलेंज ले लेना। आप इस पर क्लिक करिएगा, क्लिक करने के बाद कुछ तरह की विंडो खुलने वाली, एक बार चेकआउट कर लेना, आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, आपको टेस्ट के टाइम प्रॉब्लम नहीं होने वाली। एक बार टेस्ट को ले लेना, मैं आपको रिकमेंड करता हूँ। इसके अलावा आपको कोई प्रॉब्लम होती है, आपको सारे क्वेश्चन के आपको आंसर यहाँ मिल जाएंगे। कुछ लोग पूछते हैं कि क्या हम टेस्ट को मोबाइल से ले सकते हैं, तो आपको मोबाइल से नहीं लेना, आपको सिंपली इसके लिए लैपटॉप का जरूरत पड़ने वाला है। आपको लैपटॉप होना चाहिए आपके पास, तो ही आप इस टेस्ट को ले सकते हैं। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। इसके अलावा कोई डाउट है नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अब बात करते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए आपको लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको लिंक पे क्लिक करना है। लिंक पे क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का पेज आने वाला है, आपको सिंपली एक ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट वाला, इस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद आप सिंपली लॉगिन करने के लिए बोल रहा है। आपने कहीं फर्स्ट टाइम अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं, आपको सिंपली अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, या आप सिंपली गूगल से भी साइन इन कर सकते हैं। आपको गूगल वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेगा, साइन इन करेगा। साइन इन करने के बाद कुछ इस टाइप का पेज आने वाला है। एक बात का ध्यान रखिएगा, जब भी आप रजिस्टर करेंगे तभी आपका टेस्ट चालू हो जाएगा। तो जब भी आपको टेस्ट को लेना हो तभी टेस्ट को रजिस्टर करिएगा, अदरवाइज मत करिएगा। तो आपको सिंपली पहले अपना फोन नंबर डालना है। फोन नंबर डालने के बाद आपको सिंपली फुल नेम, आपका ईमेल एड्रेस, आपका जो भी लोकेशन आपको सिंपली वो यहाँ फिलअप करनी है, आपका जेंडर, आपका ईयर ऑफ एक्सपीरियंस, जितना भी आपके पास एक्सपीरियंस हो आप सिंपली फिलअप कर दीजिएगा। कंपनी आपने कभी काम करा है किसी कंपनी ने तो आपको सिंपली वो यहाँ फिलअप करना है। आपका जॉब का टाइटल आपको यहाँ फिलअप करना है। आपने किसी कंपनी में काम नहीं करा, आप फ्रेशर हैं, आप उसको खाली छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। यूनिवर्सिटी और कॉलेज का नहीं, जो भी आपको यूनिवर्सिटी का नाम हो, कॉलेज का नाम हो, आप सिंपली वो यहाँ फिलअप करिएगा। उसके बाद डिग्री, जो भी आपकी डिग्री हो, आपने बीटेक करा होगा, ऑब्वियसली बीटेक ही करा होगा, बीई बीटेक, उसको आपको सिंपली यहाँ फिलअप करना है।
आपका ब्रांच कंप्यूटर साइंस ब्रांच के आपको सिंपली वो यहाँ फिलअप करना है। आपका ग्रेजुएशन ईयर, जो भी आप ग्रेजुएशन ईयर के हैं, ट्वेंटी के हैं, नाइनटीन के हैं, या एटीन के, जो भी हो आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर लेगा। इसके बाद आपको सिंपली अपना रेज्यूमे अपलोड करना है। रेज्यूमे अपलोड करेगा, अपलोड करने के बाद चेकबॉक्स को सेलेक्ट करेगा, उसका सिंपली सबमिट एंड प्रोसीड पर क्लिक करेगा, आपका टेस्ट चालू हो जाएगा। एक बात का ध्यान रखिएगा, अगेन रिपीट कर रहा हूँ, जब भी आप फ्री हो तभी आप इसके लिए रजिस्टर करेगा, नहीं तो आप रजिस्टर मत करिएगा, क्योंकि जैसे आप रजिस्टर करेंगे आपका टेस्ट चालू हो जाएगा, आपको फिर टेस्ट को लेना पड़ेगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और अगर आप टेस्ट क्लियर कर लेते हैं तो आपको उसके बाद आपको इंटरव्यू भी देना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको जॉब मिलने वाली है। बात करें जॉब लोकेशन के बारे में कि किस लोकेशन पे आपको जॉब मिलने वाली है, तो आपको इंडिया में किसी भी लोकेशन पे आपको जॉब मिल सकती है, जो कि इन्होंने यहाँ मेंशन भी किया हुआ है। एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाएगा, नीचे आएगा ओपनिंग पोजीशन वाला, आपको सिंपली यहाँ दिख जाएगा। यहाँ लिखा हुआ है पेन इन इंडिया, मतलब किसी भी लोकेशन पे आपको जॉब मिल सकती है। और इनके बाद नंबर ऑफ ओपनिंग थर्टी ही है। काफ़ी लोग इसमें अप्लाई करने वाले हैं, लेकिन थर्टी पोजीशन के लिए हायर करने वाले हैं, थर्टी स्टूडेंट को ही हायर करने वाले हैं। तो आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। इसके अलावा कोई डाउट रहता है नीचे मुझे कमेंट बॉक्स से कमेंट कर सकते हैं, टेलीग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। और एक बार और रिवाइज करा रहा हूँ कि डिस्क्रिप्शन में आपको और भी कंपनियों के लिंक मिल जाएंगे जो अभी भी एक्टिव हैं, आप उनके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं अगर आपने उनके लिए अप्लाई नहीं करा तो। वीडियो पसंद आए प्लीज लाइक कर देना, काफी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.